कल हमने एक स्टोरी की थी Waves of Wisdom, उसका हमने पार्ट वन किया था, जिसमें हमने देखा था कि ये लड़का है क्रिस, जो अपने दादाजी और अपने मम्मी पापा के साथ साउथ ऑस्ट्रेलिया में रहता है और हर सुबह वो दादाजी के साथ घूमने जाता है। वो दादाजी के नक्शे कदम पर चलना चाहता है और एक स्विमर बनना चाहता है। इसके लिए उसने अपने दादाजी से बोला कि मुझे स्विमिंग सिखा दो। दादाजी ने उसे स्विमिंग सिखाने के लिए हाँ बोल दिया, लेकिन उन्होंने बोला चाहे जो भी हो जाए तुम हार नहीं मानोगे। तो इसके लिए क्रिस ने प्रॉमिस किया कि हाँ मैं हार नहीं मानूँगा और मैं अपना पूरी कोशिश करूँगा एक अच्छा स्विमर बनने के लिए। तो चलिए देखते हैं क्या हुआ आगे। The next day, the next day मतलब अगले दिन, क्रिस वोक अप, क्रिस जागा at the crack of dawn. Crack of dawn आप क्या कह सकते हैं? अर्ली मॉर्निंग, बहुत सुबह, बहुत जल्दी, जैसे कि सूर्य की पहली किरण हम हिंदी में बोलते हैं ना, उसी तरीके से। And hurried to the beach, और जल्दी से बीच पर चला गया। The smile on his face shone like the rising sun, उसके चेहरे की जो मुस्कान थी वो उगते हुए सूरज की तरह चमक रही थी। Showing what he had bought from the market, वो मार्केट से जो लाया था उसे दिखाते हुए, शोइंग what का मतलब दिखाते हुए, जो उसने मार्केट से खरीदा था। ही आस्क्ड पा, उसने अपने ग्रैंड पा से बोला, look Pa, my new trunk, do you like them, क्या आपको ये पसंद आए? The innocence of Chris made Pa smile. अब इनोसेंस क्या होता है? मासूमियत। जो क्रिस की मासूमियत थी उसकी वजह से क्रिस, जो उसके दादा थे वो स्माइल करने लगे। यस they are beautiful, वो बहुत सुंदर हैं। And you look very handsome in those red trunk, और इन रेड ट्रंक्स में तुम बहुत हैंडसम लग रहे हो। अब हैंडसम क्या होता है? सुंदर। बॉयज़ के लिए, मैन के लिए हम जनरली हैंडसम वर्ड का यूज़ करते हैं और गर्ल्स के लिए ब्यूटीफुल। गिगल्ड पा, गिगल्ड पा मतलब खिलखिलाते हुए उन्होंने ये बात बोली, हँसते हुए खिलखिलाते हुए जब हम कुछ बोलते हैं तो उस केस में हम गिगल वर्ड का यूज़ करते हैं। Pa knew that swimming in the ocean, पा जानते थे, न्यू मतलब जानते थे, swimming in the ocean would not be easy for Chris, Chris के लिए समुद्र में तैरना आसान नहीं होगा। एवरी टाइम, हर बार, Chris went into the, Chris क्या हुआ, गया इनटू द वाटर, वाटर में जाता था, पानी में जाता था। The waves pushed him to the shore, जो वेव्स थी वहाँ की लहरें थी वो धकेल देती थी। कहाँ पे धकेल देती थी? क्रिस को धकेल देती थी टू द शोर, किनारे पर ले आती थी वापस से।
His small उसकी जो छोटी टिमिड यहाँ पर टिमिड बॉडी टिमिड का मतलब होता है डरपोक मतलब डरपोक बॉडी इसलिए बोला गया कि वो डर डर के पानी में जा रहा था। Could not withstand withstand का मतलब का सामना करना। किसका सामना नहीं कर पा रही थी उसकी body the strength of the waves जो वेव्स की ताकत थी, उसकी जो बॉडी थी, उसका सामना नहीं कर पा रही थी। तो विद स्टैंड एक बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है सामना करना। सून जल्द ही आफ्टर अ फ्यू डेज़ कुछ दिनों के बाद Chris got weary of swimming weary मतलब क्या होता है? हार गया, थक गया, हार मान ली उसने। Pa I can not swim can not मतलब मैं नहीं कर सकता। Can not का यूज़ हम कब करते हैं? जब आप अपनी एबिलिटी दिखाते हो। Can not swim मैं नहीं स्विम कर सकता। Every time I try to swim मैं जब भी स्विमिंग करने की कोशिश करता हूँ फॉरवर्ड मैं आगे की तरफ़ होता हूँ the waves push me back waves जो है मुझे पीछे की तरफ़ धकेल देती हैं। I am tired मैं थक गया हूँ एक्सप्लेन्ड क्रिस क्रिस ने समझाया, किसे समझाया? अपने दादाजी को। Pa knew Chris would give up पा को पता था कि क्रिस हार मान जाएगा, तभी उसने प्रॉमिस लिया था कि तुम हार नहीं मानोगे। So he explained to the Chris Chris ने क्रिस को समझाया। किसने समझाया? पा ने समझाया। Nothing in life is easy my love हमारी लाइफ में कुछ भी इजी नहीं होता, आसान नहीं होता। Every step you will take life will push you back तुम कोई भी स्टेप लोगे लाइफ जो है, ज़िंदगी जो है, वो तुम्हें पीछे धकेल देगी। You must learn to make a stand लेकिन तुम्हें डटे रहना होगा। टू मेक अ स्टैंड का मतलब क्या होता है? डटे रहना। फाइट फाइट हार्डर लड़ो और और ज़ोर से मतलब और कठिन तरीके से प्रयास करो। ट्राई हार्डर कोशिश करो और कठिन तरीके से कोशिश करो। नेवर गिव अप हार मत मानो अनटिल अनटिल मतलब जब तक नहीं you learn what you wanted to learn तुम वो सीख जाओ जो कि तुम सीखना चाहते हो, तब तक हार नहीं मानो और कोशिश करते रहो। Same thing goes with your English learning journey अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं या फिर कोई भी काम, ऐसा काम करना चाहते हैं जिसमें करने में आप बहुत ज़्यादा एफर्ट कर चुके हैं स्टिल आपको वो नहीं आ रहा है तो आपको हार नहीं माननी है। You have to fight harder try harder आपको कोशिश करते रहना है। After hearing Pa's story as a child पा अपने ग्रैंड पा की स्टोरी सुनने के बाद Chris face lit up with confidence Chris का जो फेस था जगमगा उठा। लिट अप मतलब जगमगाना। किससे जगमगा उठा? कॉन्फिडेंस आत्मविश्वास से। And he dived back dived back मतलब उसने डुबकी लगाई फिर से और गोता लगाया, बोल सकते हैं आप इन टू the ocean फिर से गोता लगाया ओशन में with great valour every day until he learn to swim like a fish. अब यहाँ पर नया वर्ड आपके लिए क्या है? ग्रेट वेलर। वेलर क्या होता है? दिलेरी से, साहस के साथ। पहले क्या था, वो डर डर के लगा रहा था ना, तभी हमने बोला था टिमिड बॉडी। नाउ उसने क्या किया? ग्रेट वेलर, जैसे हमारे सोल्जर्स जो होते हैं ना, सीमा पे लड़ते हैं दिलेरी के साथ, साहस साहस के साथ, तो वहाँ पर हमारा वर्ड क्या यूज़ होगा? वेलर। तो वेलर एवरी डे, हर दिन वो और ज़्यादा दिलेरी और और ज़्यादा साहस के साथ गोता लगाता था। और वो तब तक ऐसा करता रहा जब तक कि वो बिल्कुल फिश की तरह से, मछली की तरह से तैरना नहीं सीखा। तो इस स्टोरी का हमारा मॉडल क्या है? Every lesson in life will be challenging. कोई भी हम लेसन करें, मतलब कुछ भी हम काम करें या कुछ भी नया सीखने की कोशिश करें, सब कुछ चुनौतीपूर्ण होगा। एक्सेप्ट it, उस चुनौती को स्वीकार करो। एंड नेवर गिव अप, कभी भी हार नहीं मानो। बिफोर, किससे पहले हार नहीं माननी है? You achieve it, जब तक कि तुम सफल ना हो जाओ, सफलता ना पालो। मतलब अगर आप इंग्लिश बोलना सीखना चाहते हैं तो आपको तब तक हार नहीं माननी है जब तक आपको इंग्लिश बोलनी नहीं आ जाती। तो क्रिस की इस स्टोरी से आपको सीखना है और अपनी इंग्लिश को डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करना है। अगर आपको इस तरह की और स्टोरीज़ को सुनना है और उससे इंग्लिश सीखनी है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर लिखिएगा।